इतनी ज़्यादा मुश्किल पढ़ाई है, क्या होगा एग्ज़ाम में, क्या रिजल्ट आएगा, और अगर रिजल्ट मेरे फेवर में नहीं आया तो सर वापस कैसे पढ़ाई होगी, वापस कैसे पढ़ाई होगी, वापस मैं इन किताबों को कैसे उठा पाऊंगा, और उसके बाद अगर मेरा फिर अटेम्प्ट लग गया, फिर अगर मेरा अटेम्प्ट लग गया तो क्या मुझे अच्छी जॉब मिल पाएगी, और अगर अच्छी जॉब मुझे नहीं मिली, अगर मुझे एक अच्छी जॉब नहीं मिली तो फिर क्या मेरी फैमिली मुझे एक्सेप्ट करेगी, क्या मुझे एक अच्छा रिश्ता मिलेगा इस ज़िंदगी में, और अगर अच्छा रिश्ता नहीं मिला तो यार मेरी तो ज़िंदगी पूरी ख़राब हो जाएगी। क्या हम इस तरह की OVERTHINKING में फंस जाते हैं? क्या हम एक नेगेटिव चीज़ सोच के उसके साथ और नेगेटिव चीज़ें जोड़ना शुरू कर देते हैं? आंसर इज येस। और मैं बताऊं, ये सिर्फ आपके साथ नहीं होता, ये हर एक इंसान के साथ होता है। सर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम अपना भला चाहते हैं, हम अपने आप को हमेशा प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं, और हमारा माइंड हमेशा डरा रहता है कि हमारे साथ कुछ गलत ना हो जाए, हमारे साथ कुछ गलत ना हो जाए, तो फिर वो ये सारे सिनेरियोज बिल्डअप करना शुरू करता है। और मैं बताऊं, इसका कोई अंत ही नहीं है, इसका कोई अंत नहीं है। और क्या इससे हमारा कुछ भला होता है? सर भला तो छोड़ो, जो अच्छा होना होता है वो भी नहीं हो पाता, क्योंकि सारी एनर्जी इस नेगेटिव OVERTHINKING में चली जाती है, सारी की सारी एनर्जी इस नेगेटिव OVERTHINKING में चली जाती है। तो अगर ये चीज आपके साथ हो रही है, मेक श्योर आप वीडियो को लाइक कर दे ताकि बाकी CA स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। एंड मैं आपको बताता हूं सर इस चीज का क्या समाधान है। सबसे पहले तो ये समझ लो, ये चीज सिर्फ आपके साथ नहीं हो रही, this is happening with every single human being on this earth. मैं सिर्फ CA स्टूडेंट की बात नहीं कर रहा, हर उस इंसान की बात कर रहा हूं जिसने इस धरती पे जन्म लिया है, उसको कहीं ना कहीं कभी कभार OVERTHINKING होती है। और OVERTHINKING जनरली पॉजिटिव चीजों को लेके नहीं होती, मेरे साथ क्या क्या बढ़िया बढ़िया हो जाएगा, ओ नहीं, ये जनरली नेगेटिव चीजों को लेके होती है, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं डर रहता है यार हमारे साथ कहीं कहीं कुछ काम खराब ना हो जाए, कहीं कुछ गलत ना हो जाए, और इस चक्कर में हम हमेशा फंस जाते हैं। और जब फंस जाते हैं, एनर्जी इतनी ड्रेन्ड अप हो जाती है कि हम अपना काम ही नहीं कर पाते, और जब काम नहीं कर पाते तो फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस नीचे आता है और नेगेटिव OVERTHINKING बढ़ती जाती है। तो सर करना क्या है, इसका करना क्या है, इसका समाधान क्या है? मैंने कहा सिंपल समाधान है जो भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है। सर क्या? कर्म करो, फल की चिंता मत करो। कर्म करो, फल की चिंता मत करो। सर इसका क्या मतलब है? देखो आपका काम क्या है, हमारा कर्तव्य है पानी देना, हमारा कर्तव्य है पेड़ को पानी देना। आम का फल तो गर्मी के मौसम में ही आएगा, यानी जब मौसम आएगा तभी फल मिलेगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आज ही सारा पानी दे दो और बोलो नहीं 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 फल नहीं मिल रहा, आम नहीं मिल रहा, ऐसा नहीं होगा बाबू। हमको पानी देते रहना पड़ेगा, हमको पानी देते रहना पड़ेगा। हाँ, बीच में आपके मन में थिंकिंग आ सकती है कि कल को तूफान आ गया तो मेरा पेड़ कोई उड़ा के ले जाएगा, कल को बाढ़ आ गई तो मेरा पेड़ गिर जाएगा। ये नॉर्मल OVERTHINKING हो रही है, होने दो, बोलो हाँ ये सबको हो रही है, मेरे को भी हो रही है, बट हमने ये बदमाश बनना है कि हमें पानी देते रहना है। हम अगर एक CA स्टूडेंट है तो हमें अपनी तरफ से हमारा ये कर्तव्य कहता है कि शुभम तूने पढ़ाई करते रहनी है, तूने पढ़ाई करते रहने देनी है, चाहे जो भी हो। मुश्किल से मुश्किल सवाल आएगा, मेरे लिए थोड़ी आएगा, सबके लिए आएगा। आईसीएआई हो सकता है पेपर चेक करते वक्त 5-10 नंबर की गलती कर दे, मेरे लिए करेगा, सबके लिए करेगा, सबके लिए करेगा। तो मैं क्या करूं? मैं अपना बेस्ट देते हुए चलूंगा, मैं अपना बेस्ट देते हुए चलूंगा। मैं बताऊं ना, हर प्रॉब्लम का एक ही है समाधान, कर्म करो, कर्म करो, कर्म करो। बस आप पूरी शिद्दत से कर्म करते जाओ।
कई सारे ऐसे CA स्टूडेंट्स होंगे जिनके शायद अटेम्प्ट लग चुके हैं और अब उनके अंदर जो विल पावर है, जो उनके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस है, वो खत्म हो चुका है। मैं आपसे बस एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, क्या आपके पास दो ऑप्शन है, या तो जो बीत बात, जो बात बीत गई, मैं कहता बीत बात गई, जो बात बीत गई उसका हम आज बैठ के रिग्रेट करते हैं। I know आपको ये लग रहा होगा सर आपके लिए तो कहना कितना आसान है ना कि रिग्रेट करो या मेहनत करो। You also think logically, यही दो ऑप्शन है, या तो जो काम खराब हो गया है, जो चीजें हो चुकी हैं उसके पीछे हम रिग्रेट करें, या हम उसमें सुधार करके एक सॉल्यूशन ओरिएंटेड तरीके से उससे बाहर निकल आए। आप मुझे बताओ आपके लिए क्या अच्छा रहेगा। भूल जाओ मैं क्या कहने वाला हूं, भूल जाओ आपके पापा मम्मी क्या कहते हैं, भूल जाओ बाकी लोग क्या कहते हैं। You tell me what is right for you, staying in this situation और getting out of it. Sir getting out of it, है ना, यही बात सच है। तो दोस्त इससे अगर हमको बाहर निकलना है तो क्या हमारे लिए कोई और पढ़ाई करेगा? नहीं। क्या हमारे लिए हमारे दोस्त पढ़ाई करेंगे? नहीं। हमें खुद ही पढ़ना पड़ेगा, हमें खुद ही मेहनत करनी पड़ेगी, मशक्कत करनी पड़ेगी। देखो हमसे थोड़ी थोड़ी गलतियां होती हैं, हो सकता है आज आप टाइम से ना उठे हो, हो सकता है आगे जाके आप थोड़ा अपना टाइम वेस्ट कर दो रिजल्ट रील स्क्रॉल करने में या कुछ करने में। तो घबराया मत करो अगर गलती हो जाती है, उससे सीखा करो कि भाई आगे से नहीं करेंगे, आगे से हम ये गलती नहीं करेंगे, इस गलती से सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे। जीवन का नाम क्या है सर? जीवन का नाम है जिंदगी, और जिंदगी का नाम है उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव। बस हंसते खेलते आगे बढ़ते जाओ और फिर आपको आपकी मंजिल मिल जाएगी। और मंजिल क्या है सर? मंजिल संतुष्टि है, जो आपको मिलती है अगर आप अपने डेली टारगेट्स पूरे करते चलते हो। सो रोज अपना प्लान करो, रोज डेली टारगेट्स अचीव करो, एंड उससे जो पॉजिटिविटी मिलेगी, उससे जो आपको अच्छापन मिलेगा, उससे आपकी ये नेगेटिव OVERTHINKING कम होगी, पॉजिटिविटी बढ़ेगी और आप अपने लक्ष्य की ओर पास जाते जाओगे। ठीक है, अगर ये बातें अच्छी लगी है तो यार वीडियो को जरूर लाइक कर देना। Stay subscribe to the channel for more such videos. And मित्रों, हमेशा जो मैं कहता हूं वही वापस कहूंगा, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। लगे रहो, लगे रहो, कीप गोइंग।